आज की जो मिठाई की रेसिपी है, इतनी नर्म और मुलायम मिठाई बनकर तैयार हुई है। केवल दो चीज़ों से हमने इसे बनाकर तैयार किया है। किचन में ये सामान बहुत आसानी से मिल जाएगा, मार्केट जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो चलिए फटाफट से देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। इसके लिए हम पहले एक सिरप बनाकर तैयार करते हैं। तो एक कढ़ाई में हमने डाल दिया है पानी और चीनी। तो जो पानी लिया है मैंने तीन चौथाई कप पानी है और उतनी ही चीनी ली है। हाई फ्लेम कर देंगे। उसमें थोड़ा सा मैंने डाल दिया है इलायची का पाउडर। आपको इलायची पसंद हो तो आप इलायची का पाउडर डाल सकते हैं या इलायची भी डाल सकते हैं। हाई फ्लेम करके हमको उसको अच्छी तरह से पहले तो चीनी घुलने तक इसको पका लेते हैं। चीनी अच्छी तरह से घुल गई है। अब इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, आधा मिनट के लिए हम इसको और हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से पका लेते हैं। कोई चाशनी वगैरह नहीं बनाना है, हल्की सी बस चिपचिपाने लगे ना, बस उतने ही इसको पकाना है। तो ये हमारी एक सिरप बनकर रेडी हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद और इसको ढक कर रख देते हैं हम साइड में। अब हम दूसरी साइड एक कढ़ाई और रखेंगे, इसमें डाल देंगे आधा कप मैदा। आप चाहें तो इसको गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं। अगर आप गेहूं के आटे से बना रहे हैं तो उसको मैदा की छन्नी से छान लीजिए। हम यहाँ बना रहे हैं मैदा से और उसको बिल्कुल लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए हम अच्छी तरह से सेक लेंगे। कलर वगैरह चेंज नहीं करना है, बस जो मैदा का कच्चापन है उसको दूर करना है। तो इसके लिए हम बिल्कुल लो फ्लेम पर लगातार इस मैदा को चलाते जाएंगे और अच्छी तरह से इसको ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो तीन से चार मिनट हो चुके हैं और मैदा ये देखिए अच्छे तरह से सिक गया है, लेकिन इसका कलर चेंज नहीं हुआ है। अब मैंने आधा कप डाल दिया है इसमें सूजी। अगर आपकी सूजी थोड़ी मोटी है तो एक बार उसको मिक्सी में ज़रूर चला लीजिए। अब हम मैदा और सूजी दोनों को बिल्कुल लो फ्लेम पर फिर से चार से पाँच मिनट के लिए सेक लेंगे, ताकि जो सूजी का कच्चापन है वो भी चला जाए। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर ही हमें इसको अच्छी तरह से सेक लेना है। ये मिठाई बनाने में बहुत आसान है। सिर्फ इन दो चीज़ों से हम बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली बिल्कुल रवा जैसी मार्केट स्टाइल में मिठाई बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखिए दोनों चीज़ हमारी अच्छी तरह से सिक चुकी हैं, कलर बिल्कुल चेंज नहीं हुआ है। अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो इसके लिए मैंने नारियल का बूरा लिया है, ऑप्शनल है, आपके पास हो या आपको पसंद हो तो ले सकते हैं। दो से तीन चम्मच हम इसमें नारियल का बूरा डाल देंगे। अब इसको भी हमने बिल्कुल लो फ्लेम पर सिर्फ आधा मिनट के लिए सेकना है, ज़्यादा देर नहीं सेकना। इससे मिठाई में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और हमारी जो मिठाई है बढ़िया दानेदार बनकर तैयार होगी। अब इसमें मैंने घी डाला है, तो अगर आप मेल्ट घी ले रहे हैं तो आप एक से दो चम्मच ले सकते हैं। यहाँ मैंने एक चम्मच घी डाल दिया है। अब इन सबको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है और घी को और मैदा सूजी को अच्छी तरह से हम मिला लेते हैं।
इससे सूजी में जो स्वाद आएगा बहुत अच्छा आएगा। आप चाहें तो यहाँ डालडा का भी यूज़ कर सकते हैं या डालडा और शुद्ध घी मिक्स करके भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से हमने सबको मिला लिया है। अब जो हमारा सिरप था वो अभी गर्म है और बिल्कुल हम इसको एक साथ डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ गैस का फ्लेम लो कर सकते हैं या बंद करके भी इसको अच्छी तरह से मिला लीजिए। मैंने बिल्कुल लो कर दिया है गैस का फ्लेम। अब इसको हम अच्छी तरह से तब तक मिलाएंगे जब तक कि एक डो फॉर्म में नहीं आ जाता, मतलब कि कढ़ाई ना छोड़ने लगे तब तक हमें इसको अच्छी तरह से पकाते रहना है, चलाते रहना है। ये देखिए धीरे धीरे करके ये एक जगह इकट्ठा होने लगा है और आधा सा एक मिनट ही लगेगा, ये पूरी तरह से एक जगह इकट्ठा हो जाएगा। बस हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि मैदा है, अगर आप ज़्यादा देर पकाएंगे तो हमारी बर्फ़ी कड़क बनकर तैयार होगी। गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। अब आप इसको एक, आप चाहें तो इस तरह का कोई केक टिन हो तो उसका यूज़ कर सकते हैं और अगर ना हो तो आपके पास कोई बर्फ़ी का जो हम लेते हैं मार्केट से उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने इसमें नीचे बटर पेपर लगा लिया है, अच्छी तरह से इसको शुद्ध घी से ही ग्रीस कर लिया है और हम अपने सारे बैटर को इसमें डाल देंगे। और मोटा पतला आप जितना चाहें इसको उस हिसाब से फैला लीजिए। मैंने ज़्यादा पतला नहीं किया है। हम इसको अच्छी तरह से सेट कर लेते हैं इसमें और कम से कम आधा घंटा के लिए हम इसको रख देंगे, ज़्यादा देर नहीं रखना है, सिर्फ आधे घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर रख देते हैं। आधा घंटा हो चुका है, ये अच्छी तरह से सेट हो गई है। अब इसको हम निकाल के अपने मन चाहे शेप में इसको कट कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं कितनी मुलायम हमारी ये बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली मैदा और सूजी की ये बर्फ़ी आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइए। मेरे चैनल पर नए आए हैं तो subscribe करना बिल्कुल मत भूलिए और कमेंट्स ज़रूर कीजिए। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई और प्यारी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।